नमस्कार दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे तेनालीराम पर, जिनके पास सभी समस्याओं का हल होता था। तेनालीराम का दक्षिण भारत में वही स्थान है जो उत्तर भारत में बीरबल का। तेनालीराम का जन्म दक्षिण भारत के एक ब्राह्मण परिवार में गुंटूर ज़िले के गलीपाड़ू नामक गाँव में हुआ था। इनका वास्तविक नाम रामलिंगम था। इनके पिता ईश्वर प्रसाद रमैया इनके जन्म के तीसरे दिन ही संसार को छोड़कर चले गए थे। तेनालीराम के मामा अपनी बहन और भांजे को लेकर अपने गाँव तेनाली चले गए थे। वहीं पर इनका पालन पोषण हुआ। इसी कारण इनका नाम तेनालीराम पड़ गया। बचपन में ही अपनी नटखट शरारतों एवं कुशाग्र बुद्धि के कारण ये काफ़ी प्रसिद्ध हो गए थे। तेनालीराम माँ काली के भक्त थे। अष्टदिग्गजों में से एक तेनालीराम राजा कृष्णदेव राय के राज दरबार में अपनी प्रतिभा के कारण राजमुकुट में जड़े वेशकीमती हीरे की तरह चमकते थे। कई बार तेनालीराम ने अपनी वाक्पटुता और चतुराई से राज्य और महाराज के सम्मान की रक्षा की। उनकी देवी भक्ति के बारे में एक कथा प्रचलित है जो इस प्रकार है। एक दिन पूजा करते समय उनकी भक्ति से प्रसन्न होकर माँ काली उनके सम्मुख हजार हाथ और मुख धारण करके भयानक रूप में प्रकट हुई। परंतु तेनालीराम तनिक भी न डरे। माँ काली को साक्षात समक्ष पाकर तेनाली ने उनके पाँव छुए और ज़ोर से हंसने लगे। उन्हें हँसते देखकर माँ काली ने तेनाली से हंसने का कारण पूछा। तेनालीराम ने उत्तर दिया, देवी माँ, हंसने के लिए क्षमा चाहता हूँ। मैं सोच रहा था कि अगर कभी आपको जुकाम हो गया और आपकी हजार नाकें बहने लगीं तो आप अपने दो हाथों से उन्हें कैसे संभालेंगी। बस यही सोचकर मुझे हँसी आ गई। कृपया मुझे क्षमा करें माँ। ऐसा कहकर तेनालीराम माँ काली के पैरों पर गिर पड़े। देवी माँ ने मुस्कुराते हुए कहा, तुम एक चतुर एवं वाचाल बालक हो। मैं तुम्हें लोगों को हंसाने की कला का वरदान देती हूँ। आज से तुम विकट कवि अर्थात विदूषक कहलाओगे और खूब नाम कमाओगे।
तेनालीराम ने कहा, परंतु देवी माँ, इससे मुझे कुछ प्राप्त नहीं होगा। देवी माँ ने कहा, ठीक है, मैं तुम्हें एक और वरदान देती हूँ। मेरे हाथ में दो मटकियाँ हैं। मेरे दाएँ हाथ में सोने की मटकी है जिसमें ज्ञान का दूध है और बाएँ हाथ में चांदी की मटकी है जिसमें धन की दही है। इनमें से कोई एक मटकी ले लो। किंतु माँ, बिना चखे मैं दोनों में से एक मटकी कैसे चुन सकता हूँ? देवी माँ ने तेनाली की बात पर अपनी सहमति देते हुए अपने दोनों हाथ तेनालीराम के आगे बढ़ा दिए। पलक झपकते ही तेनाली ने दोनों मटकियों में भरे दूध और दही गटक लिए और मटकियाँ खाली कर दी। यह देखकर देवी माँ नाराज हो गईं। वे समझ गईं कि तेनाली ने उनके साथ चालाकी की है। तेनालीराम ने धीरे से कहा, माँ, मुझे दोनों ही मटकियों की आवश्यकता थी। बिना धन दौलत के केवल ज्ञान का क्या लाभ? जो तुम कह रहे हो वह सही है, पर तुम्हारी वाचालता और तुम्हारा ऐश्वर्य तुम्हारे लिए शत्रु व मित्र दोनों ही बनाएँगे। इसीलिए भविष्य में सावधान रहना। यह कहकर माँ काली ने तेनालीराम को आशीर्वाद दिया और वहाँ से अंतर्ध्यान हो गई। तेनालीराम की लगन, विश्वास और मेहनत ने साबित कर दिया कि सफलता का मूल मंत्र है स्वयं में विश्वास। तेनालीराम को आज भी हम सब उनकी मज़ेदार कहानियों और चटपटी बातों के लिए याद करते हैं। तेनालीराम हर बात बेखौफ होकर बोलते थे। ऐसे थे तेनालीराम जो अपने बुद्धि चातुर्य और हाजिर जवाबी से वह अच्छे अच्छे की बोलती बंद कर देते थे। उनके पास सभी समस्याओं का हल था।